नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं हेल्थ डिपार्टमेंट के रिगार्डिंग CET के बारे में जो भी कुछ है, तो वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहे और ऐसी अपडेट के लिए आप हमारे Telegram Group को ज्वाइन कर सकते हो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने लिंक दिया हुआ है। तो सबसे पहले आप लोगों को बता देता हूँ कि जो हेल्थ डिपार्टमेंट के हैं सभी के रिजल्ट आ चुके हैं, staff_Nurse और लेबोरेटरी टेक्नीशियन को छोड़ के, ठीक है। तो ये दोनों रिजल्ट भी आप लोगों को पाँच सात दिन के अंदर अंदर देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। बाकी ये है जो इस न्यूज़ के अकॉर्डिंग इन्होंने 31 मार्च तक भी बोला है कि 31 मार्च से पहले पहले जो रिजल्ट निकाल दिए जाएंगे, कुछ जो जो भी करना है इनको प्रोसेस वो कर रहे हैं, ठीक है। बाकी प्राथमिकता staff_Nurse और जो लेबोरेटरी टेक्नीशियन वाला रिजल्ट पेंडिंग है हेल्थ डिपार्टमेंट का वो देंगे, ठीक है। तो ऐसा कुछ इस न्यूज़पेपर के अंदर था, आप लोगों ने देख भी लिया होगा, जैसे मैंने जो अपने Telegram Group है उसके अंदर डाला था, ठीक है। इसके अलावा कुछ न्यूज़पेपर की कटिंग है, इसके अंदर भी staff_Nurse का रिजल्ट का जिक्र किया गया है लेबोरेटरी टेक्नीशियन के साथ भी, ठीक है। और इसके बाद एक न्यूज़पेपर यहाँ भी इसके अंदर भी डिस्कस किया गया है staff_Nurse और लेबोरेटरी टेक्नीशियन का रिजल्ट के लिए, ठीक है। तो ये कुछ अपडेट थी जो आप लोगों को रिजल्ट के रिगार्डिंग देनी थी। इसके अलावा एक ये न्यूज़ भी आप लोगों ने देखी होगी CET के रिगार्डिंग ग्रुप सी और ग्रुप डी, और जो staff_Nurse है हरियाणा के अंदर ग्रुप सी के अंदर आता है, एक कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट आप लोगों का होने वाला है, ठीक है। उसको क्वालिफाई करना होगा आप लोगों को, तभी आप लोग आने वाली staff_Nurse की वैकेंसी है उसको अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। और अभी ये फॉर्म अप्लाई हो रहे हैं, लास्ट डेट अभी आई नहीं है, बहुत जल्द अनाउंस होने वाली है। उसके बाद जून के अंदर आप लोगों के एग्जाम होने वाले हैं, ठीक है। और आप लोगों को बता दूं जून में एग्जाम होके जो कैंडिडेट क्वालिफाई कर जाएगा, 50% जो ले जाएगा इसके अंदर, ठीक है, वो जब भी staff_Nurse की वैकेंसी आएगी उसके बाद जस्ट, ठीक है, तो उसके अंदर अप्लाई कर पाएगा, ठीक है। जिसके 50% नहीं आएंगे वो अप्लाई नहीं कर पाएगा। और इसके बाद मान के चलो वैकेंसी आ गई, 1000 वैकेंसी आ गई, तो लगभग 10 गुना कैंडिडेट इन्होंने बोल रखा, बाकी इतने कैंडिडेट होंगे नहीं staff_Nurse के जो क्वालिफाई कर पाएंगे। तो मोस्टली जो भी क्वालिफाई करेगा उसका मैक्सिमम चांसेस है उसका सिलेक्शन हो जाएगा। और आप लोगों को बता देता हूँ मिनिमम 800 वैकेंसीज कंफर्म है कि staff_Nurse की आने वाली हैं, 800 प्लस वैकेंसी ज़रूर होंगी ये, ठीक है। मिनिमम 800 है, इससे ज़्यादा हो सकती हैं। तो जहाँ तक है अपनी तैयारी है वो कंटिन्यू रखो। इसके बाद जो dmer की रिगार्डिंग अपडेट थी वो आप लोगों को शाम तक मैं दे दूंगा, ठीक है। तो उस वीडियो का वेट ज़रूर कीजिएगा। और अभी यही है कि जून के अंदर आप लोगों का CET का एग्ज़ाम है और उसकी प्रिपरेशन आप अभी से स्टार्ट कर दो, ठीक है। रिजल्ट जो staff_Nurse का है वो बहुत जल्द देखने को मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।